नमस्कार दोस्तों ये है Motorola का One Vision आपको चारो तरफ से एक बार बॉक्स को मैं दिखा देता हूँ तो यहाँ पे कुछ डिटेल्स मेंसे ने इधर लिखा हुए Android One जैसा कि Motorola के सारे फोन अब Android One के साथ आने लग गए है तो यहाँ पे ये परपल कलर का बॉक्स आप देख सकते हैं काफी खुबसूरा सा बॉक्स है और आप बिना किसी देरी के में इस बॉक्स को कर लेता हूँ ओपन और जो सबसे पहला कंटेन हमें इस बॉक्स में से देखने को मिलता है वो है हमारा प्यारा सा Motorola One Vision फोन जैसा कि आ आप देख सकते हैं यहाँ पर TPU केस इस फोन पर पहले से ही एपलाई किया हुआ है तो सबसे पहले इस फोन का ये TPU केस में यहां से निकाल देता हूँ और इसका जो फर्स लोग है वो हम देखते हैं तो यह है इसका फर्स लोग हमारी स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं यूइ इस gradient color में ये phone आपको देखने को मिल जाता है phone के लाबा box content की बात करते हैं तो पहला जो content है वो ये tpu case देखने को मिलता है transparent tpu case तूसरे अगर content की बात करते हैं तो वो मिलते हैं हमें आप ये user manuals motorla की तरब से user manuals देखने को मिलते हैं उसके अलाबा जो हमें यहाँ पे content देखने को मिलता है वो है ear buds. Motorola के फोन के साथ हमें earphones अक्सर देखने को मिलते हैं और यह phone भी आते हैं Motorola के logo के साथ. Motorola के traditional design में ही यह earphones भी हमें देखने को मिल जाते हैं box के अंदर ही. उसके अलाबा अगर मैं बात करता हूँ अगले content की तो वो है obviously हमारी USB Type-C data cable. उसके अलाबा कुछ भी box में देखने को नहीं मिलता है. मैं सारे content को यहाँ पे वापस रख देता हूँ और वापस रखने के बाद हम आ जाते हैं अपने main content यानकी अपने smartphone पे. और यार बिना किसी देरी के phone को कर लेते हैं boot और यह पहला Motorola की तरफ से smartphone है जो आता है punch hole display के साथ में Android 1 का logo आप देख सकते हैं और इस phone की मैं खास बात आपको बताता हूँ यहाँ इस phone के नीचे जैसे आप देखेंगे तो लाल कलर का subscribe का button आपको दिखाई देगा उसको 8.7 mm की thickness के साथ यह phone आपको देखने को मिलता है और 180 gram का जो weight है आपको देखने को मिलता है top side में आपको देखने को मिलेगा 3.5 mm का headphone jack bottom side में आपको देखने को मिलेगा USB Type-C का port और main speaker grill इस phone में आपको under display fingerprint sensor देखने को नहीं मिलता है क्योंकि यहाँ पे दिया गया है back side में physical fingerprint sensor और अगर बात करता हूँ इस phone के main highlighted point यान की इसके vision की जो की इसका नाम भी है तो वो है इसका camera की इस phone में आपको देखने को मिल जाता है 48 plus 5 megapixel का dual rear camera setup जहाँ आपको primary sensor 48 megapixel का देखने को मिलता है f1.7 aperture के साथ वहीं आपको 5 megapixel का depth sensor camera देखने को मिलता है f2.4 aperture के साथ इसके main camera से आप 4K videos record कर सकते हैं और इस camera में एक खास बात और आपको देखने को मिल जाती है जो है इसकी dual tone dual LED flash dual tone dual LED flash होने से आप इस phone से low light में भी काफी अच्छी photos क्लिक कर सकते हैं वहीं इस phone के एक और main highlighted point की बात करता हूँ तो यहाँ आपको punch hole display में देखने को मिलता है 25 megapixel का selfie shooter जिसकी सायता से भी आप काफी अच्छी selfie क्लिक कर सकते हैं camera features की अगर मैं बात करता हूँ तो इस phone में भी आपको काफी अच्छे camera features और phone की तरह देखने को मिल जाते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको panorama mode, cut out spot, color, night vision, cinema graphic, panorama और live filters देखने को मिल जाते हैं blur 1, blur 2, blur 3, blur 4, blur 5 तक यहाँ पे option मिल जाते हैं और भी बहुत सारे option आपको इस phone में देखने को मिल जाते हैं जैसे की sunlight, apple और Huawei जैसे camera features इस phone में आपको आसानी से देखने को मिल जाते हैं phone के अधर features की मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको 6.3 inch की IPS LCD डिस्पले देखने को मिलती है जहाँ आपको 21x9 का accept ratio देखने को मिलता है, कौन ना Gorilla Glass की protection भी आपको देखने को मिलती है लेकिन version कौन सा है यह नहीं बताया गया है, Android 9 Pie देखने को मिलता है, Android 1 Pie बेस्ट है तो अगले आने वाले दो साल तक आपको update मिलते रहेंगे उसके अलाबा अगर बात करता हूँ इसके performance की तो यहाँ पे आपको Samsung Exynos का 9609 processor देखने को मिलता है तो 128GB की storage और 4GB का LPDDR4X RAM का support देखने को मिलता है वहीं आपको 35MH की बैटरी देखने को मिलती है और उसके साथ आपको 15W का एक turbo charger देखने को मिलता है जिससे आप phone को जल्दी से charge कर सकेंगे तो आज करी हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें comment box में जलू लखे साथ साथ हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें कि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं थैंक्स पो वाची वीडियो जय बारत